Hello everyone, welcome back to my channel Dhanshree creations. Please press the bell icon and subscribe to my channel. So दोस्तों, आज हम सीखेंगे आलू प्याज टमाटर वाले मसाला Sandwhich एक नए ट्विस्ट के साथ। सो, जल्दी से देख लेते हैं कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत लगेगी। सो, मैंने तीन टमाटर लिए हैं, तीन प्याज लिया है, धनिया पत्ती ली है, मिर्ची ली है दो, बॉईल करके मैंने पांच आलू लिए हैं, बटर लिया है, मैंने पीनट्स को रोस्ट करके मूंगफली को रख लिया है, मैंने हल्दी लिया है वन टीस्पून, लाल मिर्च लिया है हाफ टी स्पून, गरम मसाला थोड़ा सा हाफ टी स्पून से कम है, आप चाहे तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। मैंने नम, नमक लिया है two and half teaspoon और देसी घी लिया है मैंने थ्री टेबल स्पून। अब दोस्तों देखिए, आपके इंग्रेडिएंट्स जो हैं क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा हो सकते हैं, तो आप अपना ध्यान रखिएगा। और सारी ही चीज़ों का डिस्क्रिप्शन मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर वीडियो में देती हूँ, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो हमेशा की तरह हमने कढ़ाई गैस पर चढ़ा दी और हमने पहले कढ़ाई को अच्छे से गर्म किया। फिर इसमें मैंने फ़िलहाल अभी one and half tablespoon देसी घी डाल दिया है। जी हाँ दोस्तों, हम इसको देसी घी में ही बनाएंगे। फिर इसके बाद मैंने जो मीडियम साइज़ में चॉप किए हुए हमारे प्याज थे, अनियंस थे, उसको कढ़ाई में डाल दिया है। अब जो लोग फर्स्ट टाइम बना रहे हैं या जो लोग नए हैं खाना बनाने में, उन्हें ध्यान रखना है कि प्याज को हमेशा हमें तेज़ आंच पे ही पहले भूनना चाहिए और प्याज को भूनते वक्त हमें कहीं दूर नहीं जाना चाहिए, हमें एक टाइम पे एक ही काम करना चाहिए। और प्याज जब तक ऐसे गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, आप मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में इसको भुनिएगा, क्योंकि हमें इसे अच्छे अच्छे से मिक्सचर में मैश करना है। सो हमें इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो कुछ ऐसी चाहिए। और अब हम इसमें अपने चॉप किए हुए सारे टमाटर डाल देंगे और टमाटर के साथ ही मैं अपनी हरी मिर्च डाल दूंगी।
अगर हम हरी मिर्च को स्टार्टिंग में प्याज के साथ ही तड़के में पकाते हैं तो एक कड़वाहट आ जाती है पूरे बैटर में, सो इसीलिए आप टमाटर के साथ ही हरी मिर्च डालिएगा। अब मैंने इसमें हल्दी डाल दी, अपने गरम मसाला डाल दिया, आप चाहे तो कोई और मसाला भी डाल सकते हैं। मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और two and half teaspoon मैंने सॉल्ट लिया था, वो भी इसमें मैंने डाल दिया है।
सब कुछ हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से चलाना है और थोड़ी देर एक मिनट चलाने के बाद हम इसको ढक देंगे और बीच-बीच में एक दो बार उठा उठा के फिर से चलाएंगे। टमाटर पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि आपकी कढ़ाई ऑलरेडी बहुत गर्म है, तो दो से तीन मिनट में आपका ये जो बैटर है, जो मिक्सर है, बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अब आप आलू को चाहे तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, बट मैंने आलू को ऐसे छोटा-छोटा चॉप कर लिया था और उसके बाद मैं इसको हाथ से ही मैश करके डायरेक्टली कढ़ाई में डाल ली हूँ, क्योंकि जब आपकी कढ़ाई गर्म होती है, आपका बाकी का बैटर गर्म होता है, तो आलू को भी स्मैश करना बहुत इजी होता है, ये अच्छे से आराम से मिक्स हो जाते हैं।
आलू डालने के बाद आपको इसको ढक के नहीं पकाना, इसको ओपन करके ही पकाना है और आपको तीन से चार मिनट लग जाएगा इस टेक्सचर पे लाने में। और इसके बाद हम अपनी चॉप की हुई सारी धनिया पत्ती इसमें मिक्स कर देंगे। अब मेरा बैटर बिल्कुल हो चुका है, मैंने इसको टेस्ट किया था, इसमें हर चीज़ बिल्कुल परफेक्ट है। सो अब मैंने सैंडविच मेकर में देसी घी नीचे लगा दिया है। दोस्तों आपको लगेगा कि कितना घी यूज़ किया है, बट जब तक घी नहीं लगेगा अच्छे से सैंडविच में तो ये कैसे बनेगा अच्छे से। सो देखिए, मैंने ये जो मूंगफली रोस्ट करके रखी थी ना, उसको छील लिया और उसको सैंडविच के बीच में ऐसे लगा दिया। और मैंने अभी बस एक पीस में अंदर बटर भी लगाया है और दूसरे वाले पीस में बटर नहीं लगाया है। और नीचे मैंने देसी घी लगाया था और ऊपर मैं इस पर बटर लगाऊंगी, क्योंकि बटर में होता है थोड़ा सा नमक, जिसकी वजह से जो ये ब्रेड की जो टेस्ट होती है वो और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है ये। और जो अंदर हम इसमें मूंगफली डाल रहे हैं उसके वजह से एक बहुत अच्छा कुरकुरापन आता है और क्रिस्पीपन आता है, जिसके वजह से ये सैंडविच बहुत ही अलग लगता है। जैसे कई लोग ब्रेड रोल बनाते होंगे तो ब्रेड रोल में भी मूंगफली कई लोग डालते हैं, वैसे ही आप सैंडविच में भी ऐसे मूंगफली डाल के बना के खाइएगा, आपको ये बहुत ही अमेजिंग लगेगा।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे अमूल बटर का ही यूज़ किया है और आप भी ध्यान रखिएगा कि जब भी आप ऐसे सैंडविच बना रहे हैं मेरे स्टाइल से तो आप भी अमूल बटर का ही यूज़ करिएगा, क्योंकि मैंने एक ब्रेड पे बटर अंदर भी डाला है तो मैंने एक स्लाइस पे बटर थोड़ा ऊपर से कम लगाया है। और अब हम अपने सैंडविच मेकर को बंद कर देंगे और सैंडविच बनने का इंतज़ार करते हुए हम दूसरा पीस भी अपना रेडी कर लेंगे। हमने फिर से बैटर को लगाया और उसके ऊपर सारी मूंगफली जो हमने रोस्ट करके डाली थी डाल दी। दोस्तों आप एक बार इस तरीके से बना के खाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। कई लोग मुझे मैसेज करके बताते हैं कि धनश्री बहुत अच्छा बना था, हमने ट्राई किया। आप लोग मेरे वीडियो पे भी मेंशन ज़रूर किया करिए कि जब आपने ट्राई किया तो आपको कैसा लगा। एक बार हम सैंडविच को खोल के देख लेंगे ऐसे। अभी ये हो रहा है, प्रोसेस में है और विद इन वन मिनट के बाद कुछ ऐसी कंडीशन है इसकी। अभी मैं इसको और क्रिस्पी करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी पसंद है। अब देखिए ये जो कलर आया है फाइनली, जो एकदम सुर्ख कलर आया है और बटर की वजह से आप ऊपर का टेक्सचर इसका देखिए कितना ज़्यादा क्या कह सकते हैं, देखने से ही यमी लग रहा है और बिल्कुल भीगा हुआ है बटर में अच्छे से। सो अब हम दूसरे राउंड को भी जल्दी से कंप्लीट कर लेते हैं। और मैंने इनको हमेशा की तरह एज़ यूजुअल अदरक वाली चाय के साथ मैंने बनाया था। और दोस्तों मैंने अभी रिसेंटली चाय मसाला भी ट्राई किया। जी हाँ, यहाँ राजस्थान में चाय मसाला बहुत यूज़ होता है, उसको भी अगर आप चाय में थोड़ा सा डालते हैं तो उससे भी बहुत अलग टेस्ट आता है।
सो, दोस्तों ध्यान रहे कि मैंने आपको हाफ से भी थोड़े कम बैटर के ही sandwhiches बना के दिखाए हैं इस वीडियो में। और ये देखिए हमारे क्रिस्पी क्रिस्पी बटर वाले पीनट्स वाले मसाला Sandwhich बिल्कुल रेडी हैं। सो, दोस्तों मैंने इसे धनिया पत्ती, लहसुन, अदरक, मिर्च, नमक और टमाटर की चटनी के साथ सर्व किया था। ये बहुत ही अमेजिंग बने हैं और आप भी इसी स्टाइल में Sandwhich ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। सो, जल्दी ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।